जय हिंद दोस्तों, मैं Ramlal Prasad मौर्य उपस्थित हुए एक नया वीडियो लेकर। और अब दीपावली भी बीत गया है और छठ भी बीत गया, छठ भी समाप्त हो गया है। चूँकि छठ आस्था का महापर्व है और हम बिहारियों के लिए एक सम्मान और एक गर्व की बात है, एक भावना से जुड़ाव है हमारा छठ। हर एक बिहारियों के दिल की आवाज़ है ये छठ। तो साथियों, जो भी हमारे साथी हमसे जुड़े हैं, टॉपर्स व्यू के साथ जुड़े हैं, और अब पर्व त्यौहार का सीज़न समाप्त हो गया है और अब आती है उसकी बारी जिसके लिए आप वर्षों से तैयारी कर रहे हैं, वर्षों से इंतज़ार कर रहे हैं। तो आयोग अब तक कोई सुनवाई नहीं ली है और आपके रिजल्ट को लेके जो एक संभावना बन रहा था कि इस सप्ताह में रिजल्ट आ जाएगा, लेकिन इस बार भी निराशा हाथ लग रहा है। अब तक किसी तरह की सुनवाई नहीं दिख रही है और न ही रिजल्ट की कोई चर्चा सुनाई सुनाई दे रही है। तो अभी वो सवाल अभी भी वही गूंज रहा है कि हम करें तो करें क्या, क्या हाथ पर हाथ धर के बैठे रहेंगे आप सब? तो नहीं, उपाय ये है, रिजल्ट जब भी आए, देर आए दुरुस्त आए, हम ईश्वर से कामना करते हैं कि जब भी आए थोड़ा देर से ही आए, लेकिन उसमें आपका नाम आए, उस पीडीएफ में आपका नाम आए, आपका नंबर आए, ताकि आपको फिजिकल के लिए मौका मिले। और जब फिजिकल का मौका मिले तो आप फाड़ कर रख दें। जो 100 नंबर का फिजिकल है, आप उसमें 85-88 नंबर लाने के प्रयास करें। और ये तभी होगा जब आप पहले से मेहनत करेंगे, दूसरे लोग जो मेहनत करेंगे उससे ज़्यादा मेहनत करेंगे। जैसे होता ये है कि जैसे स्टडी में आप पढ़ने के समय, जिस समय पढ़ते थे, तैयारी करते थे, उस समय कैसे कहते थे कि भाई जो जितना ज़्यादा पढ़ेगा वो उतना मजबूत होगा, वो उतना आगे होगा। तो फिजिकल में भी बस वही चीज़ समझ लीजिए कि जो जितना ज़्यादा मेहनत करेगा तो मेरिट बनने की संभावना उतनी ही ज़्यादा होगी। तो ये फिजिकल स्ट्रांग कैसे होगा? तो लगातार किए जा रहे हैं मेहनत के बल पे, तब ये मजबूत होगा। उसमें सबसे ज़्यादा जो आपका फिजिकली फिट होंगे तो आपका बेनिफिट मिलेगा आपको रेस में, रनिंग में इसका बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि ये कम समय में होने वाला नहीं है। हालांकि देखिए, हम मूल सवाल जो आपका होता है कि हाँ सर वो रिजल्ट आ जाए तो उसके बाद एनर्जी आएगा, लेकिन ऐसा नहीं है। मान के चलिए कि आपका रिजल्ट है, मानकर चलिए कि आपका रिजल्ट है और आप उसमें एक सीट अपना ले रहे हैं, तो सीट लेंगे कैसे? तो उसका बेस, उसका आधार फिजिकल है। तो आप इसको मान के चलिए कि आपका रिजल्ट होगा, जब भी ये रिजल्ट आता है, छोड़िए हटाइए, उम्मीद खत्म करिए कि अभी रिजल्ट आ रहा है, लेकिन जब भी रिजल्ट आएगा तो आप एक सीट पक्का करने के लिए आपको मेहनत करना चाहिए, फिजिकल पे मेहनत करना चाहिए, अभी फील्ड में होना चाहिए। पर डे सुबह जब भी आपको जैसे समय मिलता है, समय मिलता नहीं है मतलब समय निकालना पड़ता है, तो आप निकालिए, फील्ड पहुंचिए और पूरे जी जान से लगिए। खान पान को लेके भी हमने बात करा था आपसे, और एक चीज़ जो मास्टरबेट को लेके हमने बात करा था तो कई साथी बोल रहे थे कमेंट करके, हालांकि हम तो कमेंट डिलीट कर दिए, लेकिन कई लोग बोल रहे थे कि सर मास्टरबेट मतलब हो जाता है, हम करना नहीं चाहते, हो जाता है। तो आप उससे बाहर निकलिए। ऐसा नहीं है कि खंभा को आप पकड़े हैं, खंभा आपको पकड़े हुआ है, आप खंभा को छोड़ दीजिए ना, खंभा तो आपको नहीं चिपका लिया है, ऐसा तो नहीं कि चुंबक वाला बल काम कर रहा है। तो आप खंभा छोड़िए, उससे बाहर निकलिए और एक नई शुरुआत करिए, क्योंकि वो आपके फिजिकल के लिए बहुत घातक है, जैसा कि मेरा मानना है। और कई एक सारे एक्सपर्ट से आप जिससे बात करेंगे, अगर कोई यूट्यूब चैनल अगर फॉलो कर रहे हैं आप फिजिकल को लेके, जैसे विनोद जी जो है इंदौर वाले, जो एमपी में है, वो तैयारी कराते हैं, विनोद फिजिकल, या पटना में गुरुजी जो फिजिकल वाले हैं, या घातक है, या जो भी है, जितना लोग भी जो अकेडमी चलाता है, इस पे ज़रूर बात करता है एक बार लोग। मेरा भी सलाह है कि आप उससे बचें और पूरा प्रयास ये हो कि आप अपना जैसे फिजिकल पर आप फोकस्ड है, आप खान पान पे फोकस्ड है, अपने डाइट पे फोकस्ड है, तो वैसे ही आप इस पे फोकस्ड रहे कि ये नहीं हो, इससे बचना है आपको, ठीक है। तो हमारी शुभकामनाएं हैं, लगे रहिए। हम जल्दी ही एक वीडियो लेकर आएंगे फील्ड से संबंधित। हम फील्ड में बात करके, एक साथी है जो एक्सपर्ट हैं इस मामले में और वो फिजिकल कराते हैं बच्चों को, जैसे हम लोग बिहार पुलिस का, फिर दारोगा का और आर्मी की भी तैयारी कराते हैं, तो हम एक वीडियो उस पर लाएंगे जल्दी ही, जिसमें उनसे बात करूंगा और फिर जो भी आपके सवाल होंगे हम उनके पास रखेंगे और उनका जवाब जो होगा आपके सामने लाएंगे हम। साथियों, जो भी मेरे से जुड़े हैं अब तक और जो नहीं जुड़े हैं, जो हमारे बातों से, हमारे जो सजेशंस है उससे लाभान्वित तो होते हैं, लेकिन हमारे चैनल्स को हमारा सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप कर लीजिए। और हमारा सलाह या हमारा सजेशन आपके काम का है, आपको ऐसा लगता है तो आप एक लाइक ज़रूर कीजिए। ये लाइक हमें बताता है कि हम आपके लिए कुछ काम कर पा रहे हैं, हम आपके हित का कुछ काम कर पा रहे हैं। फिलहाल इतना ही, जय हिंद।